रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने लास्ट लेक्चर में बाइनरी सिस्टम के बारे में पढ़ा था कि कंप्यूटर में डाटा जो है वो हम किस फॉर्म में सेव करते हैं, ठीक है। और हमने बिट, बाइट और नंबर सिस्टम को देखा। नंबर सिस्टम की हमने डिफरेंट टाइप्स को डिस्कस किया, जैसे hexadecimal number system, binary number system, octal number system, ठीक है। हमने इन सबको जो है वो बारी बारी डिटेल में स्टडी किया। और लास्ट लेक्चर के एंड पे हमने ट्रुथ टेबल के बारे में कुछ पढ़ा था कि उसमें क्या होता है, ठीक है, वो सारा हम जो है वो लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। हाँ जी, आइए हम आज का अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे जो है वो ऑपरेटर्स के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, define logical and or and not operators. A logical operation is a special symbol or word that connects two or more phrases of information. It is most often used to test whether a certain relationship between the phrases is true or false. ठीक है, हम इसमें क्या करते हैं, हम इसमें कुछ रिलेशनशिप लेते हैं, कुछ इनपुट्स लेते हैं और उनकी बेस पे हम चेक करते हैं कि हमारा रिलेशन जो है, हमारी जो आउटपुट है वो ट्रू है या फॉल्स है। ठीक है, अब हम ये देखते हैं कि इसको टोटल जो logical operators हैं उनको जो है आ, कितनी टाइप्स हैं उसकी, उसको कितने हिस्सों में जो है वो तकसीम किया गया है। फर्स्ट है हमारे पास and operator. The and logical operation returns true only if either of its inputs are true. सिर्फ AND Operator के अंदर जो है वो हमें ट्रू उसी सूरत में हासिल होगा जब हमारी इनपुट जो है वो सारी की सारी ट्रू होंगी। अगर हमारी कोई एक इनपुट भी फॉल्स हो जाती है तो हमारा रिज़ल्ट जो है वो फॉल्स होगा। हाँ जी, और हम इसमें क्या करते हैं, एंड के अंदर हम डॉट सिंबल के साथ इसको शो करते हैं। हम यहाँ पे एक एग्जांपल डिस्कस करते हैं AND operation की। ठीक है, हमारे पास टोटल हम यहाँ पर जो है वो फोर वैल्यूज़ ले रहे हैं। फोर वैल्यूज़ किस तरह से ले रहे हैं, किस बेस पे ले रहे हैं, टू की power two is equals to four, क्योंकि हमारे पास टोटल दो वेरिएबल हैं ए एंड बी। ठीक है, दो वेरिएबल हैं तो इसलिए हम जो है वो, जैसे कि आपको पता है कि कंप्यूटर के अंदर हम binary number system यूज़ करते हैं, तो इस तरह से हम टू की पावर टू लेंगे is equals to four combination total आपके पास बनेंगे। ठीक है, ए के अंदर क्या है, ज़ीरो वन ज़ीरो वन। ठीक है, आपने इसमें ऐसा कम्बिनेशन ज़ीरो वन ज़ीरो वन और उसके बाद बी के अंदर आपने क्या लेना है, डबल ज़ीरो डबल वन। ठीक है, आपके पास टोटल फोर कम्बिनेशन हो गए। अब ए डॉट बी, अब आपने ए डॉट बी लेना है, उसमें हम क्या करेंगे, हमारे पास जितनी बी इनपुट्स होंगी हम उसमें एंड ऑपरेशन अप्लाई करेंगे और उसका आंसर जो है वो हम निकाल लेंगे। हाँ जी, अब आप देखें फर्स्ट वाली रो में देखें कि ज़ीरो ज़ीरो लिखा हुआ है, ठीक है, zero zero is equals to zero. क्यों? क्योंकि एंड ऑपरेशन के अंदर अभी हमने ये बात पढ़ी है कि अगर जो है दोनों, अगर जितनी भी वैल्यू है, यहाँ तो हम दो का कम्बिनेशन ले रहे हैं, लेकिन अगर हम हंड्रेड वैल्यूज़ का कम्बिनेशन लें और हंड्रेड वैल्यूज़ में से नाइन्टी नाइन वैल्यूज़ जो है वो हमारी वन हो और सिर्फ एक वैल्यू हमारी ज़ीरो हो, तो हमारा आंसर जो है वो भी ज़ीरो होगा। वन सिर्फ उसी सूरत में आपका आंसर आएगा जब आप जो है वो आ, सारी वैल्यू जितनी भी आप इनपुट्स दे रहे हैं वो सारी वन हो, तो फिर आपकी आउटपुट भी वन आएगी। हाँ जी, वन को ज़ीरो के साथ करेंगे तो आंसर ज़ीरो, क्योंकि इसमें एक ज़ीरो आ गया है, ज़ीरो वन ये भी ज़ीरो आ गया है, ठीक है। वन वन जो है वो हमारे पास क्या आ गया, वन आ गया है। और ऑपरेटर्स क्या होगा, the OR logic operations returns true if either of its inputs are true, if all inputs are false the output is also false. हाँ जी, इसमें थोड़ा सा जो है सिनेरियो डिफरेंट है और इसके अंदर जो है वो हम प्लस Operator यूज़ करते हैं। इसके अंदर सिनेरियो जो है वो कुछ इस तरह से है कि अगर आपके पास जो है वो आपकी आ, सारी की सारी वैल्यू ज़ीरो है तो फिर आपका आंसर ज़ीरो होगा। मतलब ये कि अगर आपके पास सारे के सारे ही फॉल्स हैं तो आपका आंसर फॉल्स होगा, अदरवाइज़ आपका आंसर ट्रू होगा। अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे जो है बिल्कुल ऑपोजिट है। किस तरह से कि अगर आपने जो है वो नाइन्टी नाइन आपके पास ज़ीरो है और जस्ट आपके पास एक वन है तो आपका आंसर वन होगा, ठीक है। ज़ीरो सिर्फ उसी सूरत में होगा जब आपके पास सारे के सारे जो हैं वो ज़ीरो होंगे। Not operator, इसको हम नगेशन Operator भी कहते हैं। इसमें क्या करते हैं हम, Operator जो है हमारा जैसे ए है, ए हमारा वेरिएबल है, उसके ऊपर हम बार लगा दें तो ये हमारे पास Not operator बन जाता है। The not logic operation returns true if the if its input is false and false if its input is true. इसमें जस्ट हमारे पास दो वैल्यूज़ होंगी और दो वैल्यू के ऊपर जो है वो हम ये Operator अप्लाई करेंगे। अगर हमारे पास वैल्यू ज़ीरो है तो आंसर वन, अगर वन है तो आंसर ज़ीरो। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is compound proposition. Sometimes we assemble more than one proposition to make one proposition called a compound proposition. जैसे कि टुडे इज मंडे, ठीक है, आई एम इन स्कूल, ठीक है। इसमें क्या है, कंपाउंड प्रोपोजिशन के अंदर क्या होता है कि हम दो चीज़ों को मिलाते हैं, ठीक है, उसका कॉम्बिनेशन से कोई चीज़ बनती है।
जैसे कि दो चीज़ें हमने दी हैं, उसके बाद today is Monday and I am in school is a compound propositional. What is truth table? A truth table is used to check whether the proposition is true or false. हम ये चेक करते हैं कि जो हमारी प्रोपोजिशन है वो ट्रू है या फॉल्स है, तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे? ट्रूथ टेबल यूज़ करेंगे। ठीक है, उसमें भी हम जो है वो एंड ऑपरेशन के साथ भी इसको चेक कर सकते हैं और इसको हम जो है वो और Operator जो है उसके साथ भी चेक कर सकते हैं और नगेशन Not Operator के साथ भी इसको चेक कर सकते हैं। ये जो तीनों ऑपरेटर्स हैं ये हमने पीछे जो है वो बहुत डिटेल में इनको जो है वो डिस्कस कर लिया। अब हम कुछ laws define laws of Boolean algebra. Boolean algebra के लॉज क्या हैं? ये लॉज तकरीबन जो है वो मैथ में और कंप्यूटर साइंस में मिलते जुलते हैं। The laws of Boolean algebra help us to simplify complex Boolean expressions. Uh, commutative law, associative law, distributive law, identity law. ठीक है, what is commutative law? Commutative law के अंदर क्या होगा? अगर इसमें हम आ, हर एक सिनेरियो को दो चीज़ों के साथ डिस्कस करेंगे, एंड ऑपरेशन के साथ और और ऑपरेशन के साथ। जैसे अगर आपके पास और Operator जो है उसके अंदर आपके पास कम्यूटेटिव लॉ है तो ये होगा a plus b is equals to b plus a. ठीक है, एंड में क्या होगा? A multiply by b is equals to b multiply by a. ठीक है, और एसोसिएटिव लॉ के अंदर क्या होगा? A plus b plus c is equals to a plus b plus c. अब देखिए, आपने जो है वो एक चीज़, आपने एक चीज़ पे गौर किया होगा कि जो है वो जब हम उसको प्लस के साथ लिखते हैं तो जब आ, वो है आ, जब हम उसको दूसरी तरह से लिख रहे हैं और Operator के अंदर लिख रहे हैं, ठीक है, तो उसमें सिर्फ डॉट का फ़र्क है, जहाँ प्लस है वहाँ पे डॉट आ जाएगा आपका, ठीक है, और बस इतना सही चेंज होगा, इसके अलावा चेंज नहीं होगा। What is distributive law? A into b plus c, ठीक है, अब हमने क्या किया, multiplication a b plus a c, ठीक है, और हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं ए प्लस, अब देखिए यहाँ सेकेंड वाले में क्या हुआ है कि हमने बस चेंज कर दिया है, ए डॉट लिखा था पहले, अब हमने ए प्लस नेक्स्ट कर दिया b dot c is equals to a plus b और a plus c. What is identity law? Identity law के अंदर क्या होगा? A plus a is equals to a, a dot a is equals to a. हाँ जी, इसमें इसमें एक और चीज़ भी हो सकती है कि आप जो चीज़ मल्टीप्लाई करेंगे या जो चीज़ जो है आप ऐड करेंगे आपके पास वही आंसर आ जाएगा। ठीक है, जैसे मैं कहती हूँ जी वन प्लस वन, वो तो टू हो जाएगा, ठीक है। वन, अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे zero plus zero is equals to zero आएगा आपके पास, ठीक है, और या one plus zero is equals to one आ जाएगा, ठीक है। A dot A is equals to A, अब वन डॉट वन, अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो है वो वन ही आएगा। What is logic expression? A logical expression is an expression that uses one or more conditions to return a true or false values. इसमें क्या होता है कि एक या एक से ज़्यादा वैल्यूज़ हम लेते हैं, वो हमें ट्रू या फॉल्स की फॉर्म में रिजल्ट है उसको रिटर्न करेंगे, ठीक है। हाँ जी, हमने जो है वो binary number system के बारे में बहुत डिटेल के साथ डिस्कस कर लिया है और binary number system जो है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे कंप्यूटर के लिए, क्योंकि हमारा कंप्यूटर जो है वो सिर्फ इस, इसी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है, इसके अलावा वो किसी और लैंग्वेज को अंडरस्टैंड नहीं करता। Okay, thank you. Next videos देखने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।